Hi viewers, welcome to my channel health tricks and tips. दोस्तों, शादी के कुछ टाइम बाद अगर किसी महिला को इमली खाने का बहुत ज्यादा मन करता है, क्रेविंग होती है, तो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि महिला ने कहीं ना कहीं गर्भ धारण किया है। अगर प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है तो इसके बाद अगर महिला बहुत इमली खाती है, महिला का अगर बहुत ज्यादा इमली खाने का मन करता है, तो क्या ये गर्भवती महिलाओं के लिए सुरक्षित है या नहीं, कितनी मात्रा में इमली का सेवन करना चाहिए जिससे गर्भवती महिलाओं को इससे कोई नुकसान ना हो और इसके फायदे अगर कुछ हैं तो वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। जानने के लिए वीडियो को देखते रहिएगा एंड तक, वीडियो को बिना स्किप किए। दोस्तों, इमली जितनी खट्टी होती है उतना ही एक स्वादिष्ट फल भी होता है और इसमें बहुत सारे औषधीय गुण भी पाए जाते हैं। दोस्तों, कुछ महिलाएं तो garbhawastha के दौरान अपने आप को इमली खाने से रोक ही नहीं पाती हैं। इमली में दोस्तों polyphenols, flavonoids, potassium, iron, fibre, vitamin A, vitamin C और विटामिन के के साथ बहुत सारे खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। तो दोस्तों, इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्वों की तो मैंने बात कर ली है। अब आपको बताती हूँ कि अगर आप इमली खा रहे हैं प्रेगनेंसी के दौरान तो क्या-क्या फायदे आपको मिलेंगे। प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में जिन समस्याओं से गर्भवती महिलाओं को गुजरना पड़ता है वो होती है मितली और मॉर्निंग सिकनेस की समस्या। तो इमली का सेवन करने से इस दौरान आप मितली और मॉर्निंग सिकनेस की इस समस्या से बच सकती हैं। दूसरा दोस्तों, इमली का जो पल्प होता है वो garbhawastha में भूख बढ़ाने में काफी असरदार होता है। तो जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान भूख नहीं लगती है वो इमली का सेवन करें तो उनकी भूख भी इस दौरान खुलने लग जाती है। इमली खाने से दोस्तों जो टखनों के आसपास सूजन और मांसपेशियों में दर्द होता है उस दर्द से भी गर्भवती महिलाओं को काफी राहत मिलती है। जैसा मैंने आपको बताया कि इसमें फ्लेवोनाइड्स होता है, पॉलीफेनॉल्स होता है, तो ये जो है गर्भवती महिलाओं को इस दौरान होने वाली जेस्टेशनल डायबिटीज के खतरे से भी बचाती है। इसमें दोस्तों पोटेशियम और सोडियम जो होता है वो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का भी काफी अच्छा काम करती है। अगर प्रेगनेंसी के दौरान मीठी इमली का सेवन किया जाए तो इससे garbhawastha के दौरान कब्ज की समस्या से भी आराम मिलता है। इमली में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं दोस्तों, जिस वजह से ये आपके डाइजेशन सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है। अब दोस्तों ये तो बात थी फायदे की, लेकिन किसी चीज का अत्यधिक सेवन करना इसके नुकसान भी आपको दे सकता है। तो क्या-क्या नुकसान आपको हो सकते हैं इमली खाने से, ये मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो दोस्तों आपको बता दूं कि इमली खाने का सबसे ज्यादा मन garbhawastha के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में गर्भवती महिलाओं को करता है, क्योंकि दोस्तों इस दौरान शरीर में हार्मोनल चेंजेस काफी तेजी से होते हैं, तो गर्भवती महिलाओं को कुछ अलग-अलग सी चीजें खाने का मन करता है, साथ ही खट्टा खाने का बहुत ज्यादा मन करता है। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बहुत अधिक अगर आप खट्टा खाती हैं तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा नुकसानदायक हो सकता है। जैसा कि दोस्तों इमली में विटामिन सी होता है, तो बहुत अधिक विटामिन सी अगर आप इस दौरान लेती हैं तो ये आपके मिसकैरेज का कारण भी बन जाता है और प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में मिसकैरेज होने की संभावनाएं बहुत ज्यादा रहती हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, सेकंड या फिर थर्ड ट्राइमेस्टर में अगर आप इमली का सेवन अधिक करेंगे तो इसके अधिक सेवन से समय से पूर्व प्रसव की संभावनाएं भी बढ़ जाती है और जिससे भ्रूण की कोशिकाओं को भी नुकसान पहुंचता है। बहुत अधिक इमली का सेवन करने से ये आपके ब्लड शुगर को कहीं ना कहीं असंतुलित कर सकता है और इतना ही नहीं, इसका अधिक सेवन आपके ब्लड प्रेशर को भी नुकसान पहुंचा सकता है। अब इसके सेवन की अगर बात करूं दोस्तों, तो आपको इमली का सेवन रोजाना नहीं करना चाहिए, भले ही आपको कितनी ही क्रेविंग क्यों ना हो रही हो। आप एक दिन छोड़ के इमली का सेवन करिए और जैसा मैंने बताया बहुत अधिक आपको इमली का सेवन नहीं करना है। अगर आप बिना बीजों वाली गूदेदार इमली का सेवन कर रही हैं तो एक से लेकर दो पीस का सेवन ही आपको एक दिन में इसका करना चाहिए। इमली का इस्तेमाल दोस्तों कई व्यंजनों को बनाने में भी किया जाता है। अगर आप इसके सीधे सेवन से बचना चाहती हैं तो आप इमली से बना हुआ व्यंजन भी खा सकती हैं और इमली की चटनी का सेवन आप कर सकती हैं। जब भी आप भोजन कर रही हो उस दौरान आप इमली की चटनी को सेवन में ले सकती हैं। पैकिंग वाली और अच्छे ब्रांड की इमली ही आपको खानी चाहिए garbhawastha के दौरान, क्योंकि दोस्तों बाजार में मिलने वाली इमली ज्यादातर खुली हुई मिलती है, इसलिए खुली मिलने वाली इमली से इस दौरान परहेज करना चाहिए। तो दोस्तों ये थी जानकारी प्रेगनेंसी के दौरान इमली के सेवन के संबंध में। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for Watching. फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy stay healthy.